दोस्तो दबंग कानपूर वालों ने कर दी बांगलादेशी फैन की बेदर्दी से पिटाई तो सदमे में आज पूरा क्रिकेट चकत यहां तक की दुनिया भर के बड़े बड़े दिगजों केविन पीटरसन से लेकर रिकी पॉंटिंग यहां तक की शोय वक्तर और सचिन तेंदुलकर भी भड़क गए और अब दोशियों को सक से सक सजा देने की डिमांड घरते हुए उन्होंने जो कहा अपने बयान से तो हर किसी को हैरान कर दिया तो आखिरकार क्या है पूरा मामला क्या कुछ इन महान दिककज खिलाडियों का उस फैन की पिटाई पर रियक्शन रहा उन सब के बयान तो हम आपको जरूर दिखाएंगे ही लेकिन उससे पहले आप इस हरकत पर क्या कहना चाते है इस दौरान काफी मातरा में समर्थक अपने अपनी टीम को सपोर्ट करने पहुचे हैं हाला कि इसी भी इच स्टेडियम से हिंसा का एक वीडियो सामने आया है जिसमें कुछ भारतिये फैन्स ने मिलकर एक बांगले देशी फैन पर हाथ साफ किया जिसकी वजह से वो घाय रॉबी को धक्का दिया और उससे बांगलादेश का जंडा भी छिन लिया इस दौरान जब उन्होंने विरोध करना चाहा तो इंडियन समर्थकों ने उनकी धुनाई कर दी इस मामले को शांत करवानी के लिए अन्ने लोगों को बीच में आना पड़ा फिर स्टेडियम में मौझूद पुलिस भी पहुची और उन्होंने रॉबी को दर्द से करहाते हुए देखा जिसके बाद फैन को अस्पताल ले जाया गया हालाकि रॉबी को कोई गंभीर चोट लगी है या नहीं इसके बारे में जानकारी अभी सामने नहीं आई है लेकिन भारत में हुई इस बांगलादेशी फैन्स के साथ जो कुछ भी हुआ वो बेहत कलत है मैं इसके खिलाफ खुद खड़ा हूँ किसी टीम के फैन के साथ ऐसा पिलकुल भी नहीं करना चाहिए ये सिक्योरिटी की लापरवाही की वज़ा से शर्मन साथ खटना हुई है जिसकी वज़ा से मैं इस्ट्रिलिया के पोरवत दिकच खिलाडी और कप्तान रिंकी पॉंटिंग ने भी बयान देती हुए कहा है कि भारत जैसे देश में ऐसी खटना निकल कर सामने आना बेहत ही शर्मनाक बात है मैं इंडिया में काफी वक्त बिताया हमने आज तक ऐसा नहीं देखा था लेकि लो तुम्हारा देश कौन सा बड़ा सुरक्षित है मासूम फैंस को लोगों ने पीट दिया कितनी शर्मनाक बात है चलते चलते ऐसे लोगों पर कारवाई करनी चाहिए यह जानलेवा हमला है अभी किसी को पीटा गया है कल किसी का मर्डर कर दिया जाएगा अब हमारी टीम वो बिलकुल भी गलत है मुझे तो अपनी आखो पर भरोसा नहीं हो पा रहा है मुझे कहीं न कहीं उस बांगलादेशी फैन की भी गलती लग रही है कोई किसी को छूट में क्यूं ही पीट सकता है तो दोस्तो देखा आपने कैसे गुस्ते से लाल पीले होकर दुनिया भर क दिखकचों ने बयान दे दिया लेकिन दोस्तो अब आपको क्या लगता है इस मामले में सक्त कारवाई होनी चाहिए या नहीं नीजे कमेट करके अपनी राय जरूर बताइए का और ऐसी ही शांदार खबरों गले मारे चानल को जरूर सब्सक्राइब करें धन्यवाद रोहिट शर्मा की वो तूफानी बल्लेबाजी और मैच की पूरी हाई लाइफ तो हम आपको जरूर दिखाएंगे लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है रोहिट शर्मा ब्रायन लारा और सचिन तंदूलकर में से कौन है सबसे महान खिलाडी नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है भारत और बांगलादेश के बीच दो मैचों की रोमांचिक टेस सीरीज का धमा के दार शुभारम चेकाप पाक के मैदान पर टीम इंडिया की 280 रनों की धुआधार जीत के साथ हो चुका है इसके बाद ये कारवा भर चला है उत्तरप्रदेश के कानपुर शेहर के ग्रीन पार्क स्टेडियम में जहां दूसरे टेस्ट मैच का बिगुल बजाने के साथ साथ भारती टीम के कप्तान रोहिट शर्मा ने टॉस जीत कर पहले बल्लेबासी करने का फैसला किया लेकिन रोहिट शर्मा खुद आज पहले ही दिन अपने बल्ले से इस कदर कयामत लेकर आने वाले हैं इसका अंदाज पआंगलदेश को क्या खुद रोहिट शर्मा और भारतीय खिलाडियों को भी तनिक भी नहीं था आपको बता दे इस मैच में रोहिट शर्मा ने तूफानी बल्लेबासी करते हुए पहली ही गेंद पर चौके के साथ बे अपना खाता खोला और बता दिया कि आज इसी अंदास से वो तूफानी बल्लेबासी करने वाले हैं और ये बल्लेबासी इसी तरह से दिखने वाली हाल जाकि ये थो सिर्फ चुरुवात थी। इससे ही अंदाजा हो गया था कि वो आज किसी को भी नहीं छोड़ने वाले ही। का आकड़ा पार मातरे 120 गेंदों पर कर लिया और 1500 गेंद के अंदार अपना धोराश शतक पूरा करते हुए सभी को हैरान परिशान कर दिया। जहाँ पर उन्होंने अपना धोराश शतक का अपने मन पसंदीदा पूल शॉट के जरिये गेंद को स्टेडियम के पार मार कर पूरा किया जिस पर खुद कोहली गंभीर से लेकर पूरे स्टेडियम ने खड़े होकर कप्तान रोहित के सम्मान में खूप तालिया बचाई और के लगातार मेहंदी हसन मिराज को लगा कर 330 गेंद पर पूरा किया और हर एक गेंदबास को उनकी मौत से मिलाना जारी रखा क्योंकि पाना किसी भी गेंदबास के बसकी बात अब तो नहीं थी वो तो केवल गेंदबासों से अपने मन मुताबिक खिलवार कर रहे थे तब ह रोहित ने अपना यमराज दिखाते हुए रगातार चार गेंद पर चार छक्के उड़ाते हुए वो भी साके भलहसन के सामने मातरे 200 गेंद पर अपना 300 रन का आकड़ा पार किया और अपना 13 शतक पूरा कर महान दिगजों की सूची में अपना नाम शुमार करवाया जहां ही देखते तुफानी अंदाज में बल्लेबासी करते हुए साड़े 300 रनों का आकड़ा 280 गिंदों पर पूरा कर लिया और फिर वही हुआ जिसने रोहित को सचिन से भी महान टेस्ट खिलाडी बना दिया जिहां दोस्तो रोहित को आउट करने के लिए ठकहार कर अब तसकीन ब्रायन लारा पारकर भुत ने ब्रायन लारा के उस इकलोते माल्स्टोन को भी तोड़ दिया उस इकलोते माल्स्टोन को तोड़ते हुए जिसे तोड़ पाना बहुत मुश्किल था किसी के बस की बात नहीं थी जहां उन्होंने अंत तक नाबाद रहते हुए 409 रनों की 24 चोके तो वहीं 28 चोके भी निकले थे जो बांगलदेश की बरबादी का जीता चाकता सबूत है उनकी तारीफों में तो लोगों के पास शब्दों की कमी हो गई है यहां तक कि रोहित शर्मा की तुफानी पारी को देख कर भारतिय टीम मैनेजमेंट काफी खुश हुआ और कीमती राए हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएगा और ऐसी ही शांदार खबरों के लिए हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें धन्यवाद भारत के बल्लेबासों ने कमाल की बल्लेबासी की रोहित और कहली ने बांगलादेश की गेंदबासों के पर खच्चे उड़ा दिये तो ऐसे मैं आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे भारत और बांगलादेश के बीच खेले गए दूसरे टेस्ट मैच के पहले दिन की पूरी रोमांचक हाइलाइट्स तो ऐसे मैं आप इस वीडियो को अंत तक जरूर दिखेगा लेकिन उससे पहले अगर आप भी भारत की टीम के बहुत बड़े फैन है तो आप इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर लीजिएगा दोस्तो ये तो आप सभी को पता है कि भारत और बांगलादेश के बीजिट टेस्स सीरीज खेली जा रही है जिसका पहला मुकाबला चिन्ने के मैदान पर खेला गया और वहाँ पर भारती टीम ने 280 रनों से अतिहासिक जीत तर्च की और बांगलादेश को शर्मनाखार का स इसके बाद में टीम इंडिया अपनी पहली पारी में बल्लेबाजी करने कले मैदान पर उत्री भारत की टीम के लिए बारी की शुरुआत करने कले कप्तान रोहिट शर्मा के साथ में ये शस्वी जैसवाल मैदान पर आया इन दोनों पर अपनी टीम को एक बहतरी काफी मदद मिल रही थी जिसकी वज़ा से रोहिट शर्मा और ये शस्वी जैसवाल को काफी परिशानी भी हो रही थी पहले दस ओवर में इन दोनों ने टीम के लिए 49 रन चोड़े लेकिन उसके बाद 13 ओवर में जैसवाल बड़ा शौट खेलने के चकर में अपना का लग गया जहां जैसवाल ने भारत के लिए 29 रन बनाए